Okay, तो गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। सभी बच्चे बिल्कुल तैयार हो जाइए आज की क्लास के लिए। आज हम डिस्कस करेंगे क्लास ट्वेल्थ बायोलॉजी के एक बहुत ही important chapter that is sexual reproduction in flowering plants के लेक्चर थ्री के बारे में। इस लेक्चर में हम पिछले लेक्चर यानी लेक्चर टू के जो आगे के टॉपिक्स हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन लेक्चर को स्टार्ट करने के पहले हम थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे जो हमारे लास्ट के टॉपिक्स हैं उसके बारे में, ताकि आप वापस फ्लैशबैक में चले जाएँ और वहाँ से आप कैप्चरिंग स्टार्ट कर दें। देखते हैं भैया, फटाफट से सभी बच्चे एप्लीकेशन पे आ जाइए और सभी बच्चे जल्दी जल्दी <clears throat> है ना अपना रिस्पॉन्स शो करिए क्लास में। चलो भाई मैं वेट कर रहा हूँ, जल्दी से आ जाओ सभी बच्चे, है ना, जल्दी जल्दी से सभी बच्चे। ओके, सो व्हाट्सएप के थ्रू लिंक सभी के पास पहुँच चुकी होगी और उसके अलावा सभी बच्चों के पास लिंक पहुँच चुकी है। चलो भाई फटाफट से जल्दी से, है ना, जल्दी जल्दी आ जाओ सभी बच्चे ताकि क्लास को ज्वाइन किया जा सके। चलिए, सो लाइव क्लास स्टार्ट हो चुकी है and we are discussing about sexual reproduction in flowering plants. Okay, चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। सो स्टूडेंट्स, लास्ट टाइम पे या लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने डिस्कस किया था adaptations for cross pollination. Cross pollination के लिए किसी प्लांट में क्या-क्या अडाप्टेशन हो सकती हैं। कहने का मतलब ये है भैया, लाइव आ जाओ सभी बच्चे, यूट्यूब पे भी कमेंट करो, एप्लीकेशन पे भी कमेंट करो, अपने अपने व्यूज़ रखो कि भैया क्या-क्या चीज़ें सीखी हैं, क्या-क्या चीज़ें सीखनी है, क्या-क्या चीज़ें पूछी थी पिछली बार और इस बार क्या चीज़ें पूछनी है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग पढ़ाई लिखाई कर नहीं रहे हो। अब इलेवेंथ से ट्वेल्थ में पहुंच चुके हो और ट्वेल्थ में अगर पहुंच चुके हो तो बिल्कुल सीरियस हो जाओ, क्योंकि अब की बार है ना ट्वेल्थ के बच्चों को प्रमोट किया जा चुका है और अगली बार ये ऐसा नहीं होने वाला है। इस बार की जो कसर है वो अगली बार पूरी की जाएगी। एग्जाम पैटर्न को डिफिकल्ट कर दिया जाएगा क्योंकि अब कोरोना वोरोना बिल्कुल गायब हो गया है, वैक्सीनेशन वगैरह सब कुछ बढ़िया चल रहा है, तो थोड़ा सा भैया अलर्ट हो जाइए। तो चलो भाई डिस्कस करते हैं अडाप्टेशंस फॉर क्रॉस पॉलिनेशन के लिए और आउट ब्रीडिंग डिवाइसेस के लिए। अडाप्टेशंस समझिए बच्चों, अडाप्टेशंस को देखिए यहाँ पे, adaptations for cross pollination, clear. Cross pollination के लिए क्या क्या अडाप्टेशंस होते हैं और आउट ब्रीडिंग डिवाइसेस की हम बात कर रहे थे। आउट ब्रीडिंग डिवाइस का मतलब समझते हो? अरे सर जी ये पढ़ा क्यों रहे हैं, इसका मोटो तो समझिए आप कि ये टॉपिक मैं पढ़ा क्यों रहा हूँ। अरे भैया मैंने आपको लास्ट टाइम पे ऑटोगैमी के बारे में पढ़ाया था, जिसको मैंने क्या बोला था, सेल्फ पॉलिनेशन बोला था, है ना। आवाज़ क्लियर आ रही है? थोड़ा सा गला कभी कभी बैठ जाता है, कभी कभी गला खड़ा भी हो जाता है, ये चलता रहता है, कोई दिक्कत नहीं है। आवाज़ आनी चाहिए, आवाज़ में दम होना चाहिए और बातें समझ में आनी चाहिए। क्लियर? हाँ, तो हम इस टॉपिक को बता रहे हैं, पढ़ा क्यों रहे हैं। एक्चुअली मैंने आपको लास्ट टाइम पे ऑटोगैमी पढ़ाया था, सेल्फ पॉलिनेशन पढ़ाया था, और आपको एक बात बताई थी या नहीं बताई होगी तो मैं अभी आपको बता देता हूँ कि जब ऑटोगैमी होती है, सेल्फ पॉलिनेशन होता है, तो कोई खास वेरिएशन नहीं आता, यानी कि एक ही प्लांट के एक ही फ्लावर के पॉलन ग्रेन्स उसी की फ्लावर की स्टिग्मा पे चले जाते हैं और पॉलिनेशन करा देते हैं, इसे बोलते थे ऑटोगैमी। लेकिन इसमें कोई खास वेरिएशन नहीं आता था, जिसकी वजह से इनब्रीडिंग डिप्रेशन हो जाता था प्लांट्स में। जेनेटिक वेरिएबिलिटी नहीं आ पाती थी ऑटोगैमी की वजह से। इस वजह से सारे प्लांट्स ये चाहते हैं कि इस लगातार चेंज होने वाले एनवायरनमेंट में, चेंजिंग एनवायरनमेंट में वो प्रॉपरली सर्वाइव कर सके। और प्रॉपर सर्वाइवल के लिए भैया उनके अंदर कुछ ना कुछ वेरिएशंस होने चाहिए। वेरिएशंस होंगे तो वो सर्वाइव कर पाएँगे। जैसे उनके पेरेंट्स थे वैसे वो भी हैं, उनके आने वाली अगली जनरेशन भी वैसी होगी, तो चेंज क्या आया? कोई चेंज नहीं आया। अगर पिछले पेरेंट्स पिछले सीजन में बीमारी से खत्म हो गए थे तो अगले आने वाली जनरेशन भी आने वाली बीमारी में खत्म हो जाएगी। लेकिन अगर कोई वेरिएशन आ गया तो उनको सर्वाइवल करने में हेल्प मिल सकती है, यानी वेरिएशन बहुत ज़रूरी है। इसीलिए मोस्ट ऑफ द प्लांट्स चाहते हैं कि उनमें क्रॉस पॉलिनेशन हो, क्योंकि क्रॉस पॉलिनेशन में वेरिएशन आते हैं, इसलिए वो प्लांट्स आउट ब्रीडिंग डिवाइसेस को डेवलप करते हैं। आउट ब्रीडिंग डिवाइसेस उन्हें हेल्प करती हैं कि सेल्फ पॉलिनेशन ना हो। That is, out breeding devices helps plant to encourage cross pollination and discourage self pollination और ऑटोगैमी और जिटोनोगैमी ऑल्सो। क्लियर? ठीक है बात भैया। तो रश्मि द्विवेदी आ चुकी हैं। हाय रश्मि बेटा। विपाशा विश्वकर्मा, गुड आफ्टरनून विपाशा। चलिए भैया सभी बच्चे क्लास में आ चुके हैं और फटाफट से डिस्कस कर रहे थे। अब एक बात समझना बेटा, क्लास ट्वेल्थ की बातें तो मैं आपको पढ़ा ही रहा हूँ, साथ में कुछ नीट की बातें भी बताऊँगा कि भैया जो अपकमिंग नीट है, ठीक है, नीट 2021 कैसे कैसे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। तो आपको कोई अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप इसको अच्छे समझिए और मुझसे क्वेश्चन आंसर करते रहिए। नीट का आंसर ले लीजिए, एमटीजी का, और भी आप अच्छी कोई बुक ले सकते हैं और उसको लगाइए, सॉल्व करिए, और उसके अलावा आप फिर हमसे क्वेश्चन पूछते रहिए, आपकी सारी तैयारी आसानी से हो जाएगी। और अदरवाइज मैं आपको बता तो रहा हूँ कि कैसे कैसे क्वेश्चन कहाँ से पूछे जाएँगे। फिलहाल हम प्रायोरिटी देंगे क्योंकि ये क्लासेस बोर्ड स्टूडेंट्स के लिए है, तो हम बोर्ड पे ज़्यादा अभी फोकस कर रहे हैं। नीट के स्टूडेंट्स के लिए अलग से क्लासेस चलाई जाएँगी, तो उसमें और इलेबोरेट तरीके से, अलग तरीके से पढ़ाया जाएगा नीट के लिए, है ना। वो ट्वेल्थ पास आउट या ट्वेल्थ के जो एग्जाम दे चुके, प्रमोट हो चुके, उनके लिए वो रहेगा।
सो आगे देखते हैं बच्चों हम बोर्ड पे, अ, बोर्ड एग्जाम्स पे बेस्ड इस टॉपिक को। सो आप जानते हैं कि कॉन्टिन्यूड सेल्फ पॉलिनेशन की वजह से इनब्रीडिंग डिप्रेशन हो जाता है। मैंने आपको पहले बता दिया था, लगातार सेल्फ पॉलिनेशन की वजह से इनब्रीडिंग डिप्रेशन हो जाता है। दस flowering plants have developed many devices to discourage self pollination, self pollination ना हो पाए, and to encourage cross pollination, ताकि क्रॉस पॉलिनेशन हो सके। अच्छा, इसमें क्या-क्या चीजें आती हैं आइए जानते हैं। लास्ट टाइम हमने क्या पढ़ा था, ऐसी डिवाइसेस पढ़ी थी जो ऑटोगैमी को प्रमोट करती थी, जैसे कि क्लिस्टोगैमी था, था कि नहीं था? अच्छा ठीक, आगे बढ़ते हैं। ये हमने डिस्कस कर लिया था, डाइकोगैमी वैसे हम डिस्कस कर चुके थे। डाइकोगैमी में क्या होता था कि अलग-अलग टाइम पे रिसेप्टिविटी होती थी सेक्स ऑर्गन्स की। अगर मेल सेक्स ऑर्गन पहले डेवलप हुआ तो उसे हम बोलते थे प्रोटेंडस कंडीशन, और अगर फीमेल सेक्स ऑर्गन यानी स्टिग्मा पहले रिसेप्टिव हुई तो उसे बोलते थे प्रोटोगाइनस कंडीशन या प्रोटोगाइनी कंडीशन। ये बात मैंने आपको बता दी थी। आगे आते हैं, इसी टाइप, इसी प्रोसेस को बोलते थे हम लोग डाइकोगैमी। और फिर हमने बात की थी हेट्रोस्टाइली। किसकी बात की थी? हेट्रोस्टाइली की बात की थी। आप जानते हैं कुछ स्पीसीज ऐसी भी होती हैं जिसमें एंथर और स्टिग्मा, I mean carpel की जो लेंथ होती है वो वेरी करती है। अलग-अलग पोजीशंस पे वो इस तरह से होते हैं कि उनके बीच में क्लोज, अ, एसोसिएशन ना हो पाए, मीन्स वो आपस में कांटेक्ट में ना आ पाए, मीन्स उसका जो पॉलन है एंथर से निकलने वाला वो स्टिग्मा तक पहुँच ही ना पाए। ये ऐसा कुछ अरेंजमेंट होता है। Hetero means different, styly means length की बात हो रही है, स्टाइल की लेंथ की बात हो रही है, means this condition is called heterostyly. और ये दोनों ही मेंशन मेथड जो है ये ऑटोगैमी को प्रिवेंट करते हैं, ठीक है ना। चाहे वो हेट्रोस्टाइली हो चाहे वो डाइकोगैमी हो, दोनों ही चीजें प्रिवेंट करते हैं। किसको बताइए? ऑटोगैमी। नाउ अब हम बात करेंगे थर्ड मेथड जो हमें आज से स्टार्ट करना था, सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी। सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी का मतलब होता है कि खुद को ही इनकम्पैटिबल कर लेना अगर सेम फ्लावर का पॉलन ग्रेन आए तो। मतलब इसका मतलब ये कि जो स्टिग्मा होती है वो बहुत चालाक होती है। स्टिग्मा इतनी चालाक होती है कि कुछ ऐसे सर्टेन केमिकल्स होते हैं जो पॉलन सिक्रीट करता है जिसको वो पहचान लेती है, अरे ये तो मेरे ही फ्लावर का पॉलन ग्रेन आ गया मेरे स्टिग्मा पे, यानी स्टिग्मा के ऊपर आ गया। तो स्टिग्मा जो करती है अपने आप को इनकम्पैटिबल बना लेती है उसके लिए, है ना। Means it is the third device to prevent inbreeding. Autogamy को प्रिवेंट करने का एक बढ़िया तरीका होता है। ये एक ऐसा जेनेटिक फिनोमिना होता है जिसके थ्रू अगर पॉलन आ गए from the fertilizing ovules of the same flower by the inhibiting pollen germination और pollen tube growth in the pistil. तो अगर एक ही फ्लावर का यानी उसी फ्लावर का पॉलन ग्रेन उसी फ्लावर की स्टिग्मा पे चला गया, यानी ऑटोगैमी अगर हो रही है, तो उस कंडीशन में कुछ केमिकल स्टिमुलस के थ्रू यानी केमिकल्स के थ्रू स्टिग्मा उस पॉलन को जर्मिनेट करने नहीं देगी, या अगर वो जर्मिनेट भी कर गया तो उसकी पॉलन ट्यूब की ग्रोथ रुक जाएगी, जिसकी वजह से वो पॉलन ग्रेन जो है अपने मेल गैमीट्स को अंदर ओव्यूल्स तक नहीं पहुँचा पाएगा। क्लियर हो गया?
तो ये हो गया सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी। नेक्स्ट क्या था? डाइक्लाइनी और यूनिसेक्सुअलिटी। कुछ प्लांट्स तो बहुत चालाक होते हैं, वो कहते हैं भैया देखो सीधी सी बात है, सीधा सा हिसाब है, सीधा सा हिसाब देखेंगे अभी क्या है। लेकिन अपूर्व मिश्रा जुड़ चुके हैं भैया, Apoorv Mishra sir ji good afternoon. Good afternoon Apoorv ji, आप बहुत अच्छे से समझाते हैं sir, thank you sir. Apoorv ji आप हमसे जुड़े रहिए, बहुत बहुत थैंक यू सो मच, आप हमसे पढ़ रहे हैं, थैंक यू। पढ़ते रहिए, समझते रहिए और कोई भी समस्या हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है ना। चलिए, सो भैया हमने क्या बताया, डाइक्लाइनी और यूनिसेक्सुअलिटी। प्लांट्स बहुत चालाक होते हैं, वो कहते हैं भैया हम झंझटबाजी में नहीं पड़ेंगे, हम हेट्रोस्टाइली और डाइक्लाइनी आई मीन इनकम्पेटिबिलिटी चक्कर नहीं पड़ेंगे। वो कहेंगे भैया हम तो फ्लावर ही यूनिसेक्सुअल कर देंगे। क्या कर देंगे बताइए? फ्लावर ही यूनिसेक्सुअल कर देंगे तो भैया ऑटोगैमी तो संभव नहीं है। जब एक फ्लावर में सिर्फ एक ही सेक्स होगा, या तो वो स्टेमिनेट फ्लावर होंगे, मेल फ्लावर होंगे, या तो वो पिस्टिलेट फ्लावर होंगे, फीमेल फ्लावर होंगे। तो उस कंडीशन में ऑटोगैमी तो संभव नहीं है। संभव क्या क्या हो सकता है? जिटोनोगैमी और जीनोगैमी हो सकता है। यानी कुछ हद तक यहाँ पे ऑटोगैमी प्रिवेंट हुआ। So it is, it effectively prevents the self pollination. Self pollination effectively ये प्रिवेंट करता है। And it is the presence of unisexual flowers. Unisexual flowers जो होते हैं ये प्रेजेंट होते हैं, ये खास बात हो गई। यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स प्रेजेंट होते हैं in the plant that prevents the autogamy but not geitonogamy. Autogamy तो रुक जाएगी बट जिटोनोगैमी, ये इंपॉर्टेंट बात है, नीट में यही पूछा जाता है, नीट जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, कि ऐसा कौन सी आउटब्रीडिंग डिवाइस है जो ऑटोगैमी को तो प्रिवेंट कर देगी बट जिटोनोगैमी को प्रिवेंट नहीं कर पाएगी। तो आंसर क्या हो जाएगा? यूनिसेक्सुअलिटी। कैसे कैसे कैसे? अरे भैया एक प्लांट में फ्लावर लगे हुए हैं, ये मेल फ्लावर है, ये फीमेल फ्लावर है, पॉलन ग्रेन निकलेंगे फीमेल के पास चले जाएँगे, तो प्लांट तो एक ही है बट फ्लावर चेंज हो गया, मीन जिटोनोगैमी। अब क्योंकि प्लांट यूनिस, फ्लावर यूनिसेक्सुअल थे इसलिए ऑटोगैमी तो संभव नहीं है, क्योंकि ऑटोगैमी तो तब होती थी जब फ्लावर एक ही होता था और दोनों गैमीट उसी फ्लावर के हुआ करते थे। यहाँ पे ऐसा पॉसिबल नहीं क्योंकि फ्लावर यूनिसेक्सुअल है, इसलिए ऑटोगैमी तो नहीं होगी। हाँ, बट जिटोनोगैमी संभव हो जाएगी और जीनोगैमी भी पॉसिबल है अगर इसी स्पीसीज का दूसरा प्लांट अगल बगल होगा तो। सो एग्जाम्पल हो जाएगा कैस्टर एंड मेज। कैस्टर और मेज में क्या होता है, इस तरह का फिनोमिना पाया जाता है। अब हम बात करते हैं बच्चों हर्कोगैमी के बारे में। हर्कोस मीन्स होता है फेंस, कोई अवरोध, है ना। चलो भाई दिव्यांशु जुड़ चुके हैं, गुड आफ्टरनून बेटा दिव्यांशु, बहुत बहुत स्वागत है। क्लास में थोड़ा सा समय से आइए, क्लास ट्वेल्थ बायोलॉजी का बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर, तैयार रहिए, बिल्कुल कमर कस के पढ़ते रहिए, समझते रहिए, सावधान रहिए और सतर्क रहिए, क्योंकि कभी भी दिक्कत हो सकती है आपको अगर आपने बिल्कुल भी लापरवाही की तो। चलो भाई सावधानी हटी दुर्घटना घटी, और मेरा डायलॉग यही है कि भैया फाइनली सब्जी पूड़ी बटी, है ना। तो इसीलिए ध्यान रखना कि बहुत सावधानी से अच्छे से हर एक पॉइंट को समझो, समझने के बाद उसको रिवाइज करो, लिख के भी प्रैक्टिस कर सकते हो, और उसके बाद उसको बिल्कुल कंठस्थ कर लो, मेमोराइज कर लो, याद कर लो, और बार बार उसको रिवाइज करते रहो। कम से कम तब तक तो रिवाइज करते रहो जब तक एग्जाम नहीं हो जाते, है ना। चलो, हरकोस मीन्स होता है फेंस। तो भैया ये ऑर्किड वगैरह में पाया जाता है, है ना, वेयर the male और female sex organs themselves prove as a barrier, जो एक दूसरे के लिए बैरियर का काम करते हैं, to prevent self pollination by some structural abnormalities. कोई बीच में पेटल आ जाएगी, है ना, स्टेमन और कार्पल के बीच में, या कुछ उनका स्ट्रक्चर ऐसा होगा कि बीच में अवरोध आ जाएगा, है ना, कोई ना कोई फेंस टाइप का स्ट्रक्चर बन जाएगा। तो ये कहने का मतलब ये कुछ स्ट्रक्चरल एबनॉर्मलिटी की वजह से ऑर्किड जैसे प्लांट्स में ऑटोगैमी नहीं हो पाती है। ये भी एक आउटब्रीडिंग डिवाइस है सेल्फ पॉलिनेशन को डिस्करेज करने के लिए। सही बात है ना, सही बात। अब बात करते हैं डायोशी की। ये डायोशी क्या होता है? ये तो भैया यूनिक मेथड है, सबसे खतरनाक। ये एक ऐसा मेथड होता है जो ऑटोगैमी को तो प्रिवेंट करता ही करता है, जिटोनोगैमी को भी प्रिवेंट कर देता है। डायोशियस प्लांट की बात हो रही है यहाँ पे। अरे डायोशियस प्लांट क्या होता है सर जी? अरे भैया डायोशियस प्लांट तो वो प्लांट होते हैं जिसमें मेल प्लांट होता है और फीमेल प्लांट होता है। तो सर मेल फ्लावर और फीमेल फ्लावर तो सुना हुआ लग रहा है, ये मेल प्लांट और फीमेल प्लांट क्या होते हैं? अरे भैया मेल प्लांट जिसमें सिर्फ और सिर्फ मेल फ्लावर पाए जाएँगे, सिर्फ और सिर्फ मेल फ्लावर पाए जाएँगे, कोई एजुकेशन नहीं है यहाँ पे। ये तो वही कंडीशन है कि एक ऐसा स्कूल है जहाँ सिर्फ और सिर्फ लड़के ही लड़के पढ़ते हैं, बालक विद्यालय। और ये कंडीशन क्या है? बालिका विद्यालय, कन्या विद्यालय, यानी सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे फीमेल फ्लावर पाए जाएँगे, फीमेल फ्लावर पाए जाएँगे। तो पूरा प्लांट फीमेल बोल दिया, ये पूरा प्लांट मेल बोल दिया। क्या इस मेल की पॉलन ग्रेन निकल के यहाँ पे आ जाएँगे? आ भी सकते हैं, लेकिन कुछ कर नहीं पाएँगे, मेल मेल कुछ नहीं हो पाएगा। Opposite charges attract each other, ये कॉन्सेप्ट तो फिजिक्स का है, यहाँ भी चल जाएगा। ये सेम चार्जेस हैं, दोनों मेल हैं। आज के ज़माने में तो कुछ भी संभव है वैसे, लेकिन यहाँ पे प्लांट हम लोग से ज़्यादा समझदार होते हैं, ये हम लोग से ज़्यादा समझदार हैं, वो जानते हैं कि यहाँ पे अपोजिट चार्जेस में काम होना है, same charges repel each other, है ना, बिल्कुल सही बात। आगे देखो भैया, तो ये दोनों हमारे क्या हो गए, मेल फ्लावर हो गए। पॉलन ग्रेन आ भी जाएँगे तो भी कुछ नहीं होना है, यानी कि इस प्लांट में ना तो ऑटोगैमी संभव है, एक ही फ्लावर के अंदर कुछ भी नहीं हो पाएगा, और दूसरे फ्लावर पे भी कुछ नहीं हो पाएगा, यानी कि जिटोनोगैमी भी संभव नहीं है। एक ही संभावना है, प्लांट से कूद के दूसरे प्लांट पे जाना पड़ेगा, यानी बिल्डिंग चेंज कर दी मींस जीनोगैमी, प्लांट चेंज हो गया मींस जीनोगैमी। लो भैया आ गए जीनोगैमी। एग्जाम्पल क्या होता है, लिखा है यहाँ पे डेट पाम, लिखा नहीं है कोई बात नहीं, लिख लेना, date palm and papaya. Date palm होता है बेटा, ठीक है, डेट पाम एग्जाम्पल होता है, याद कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट। और साथ में ये पपाया, ठीक है भैया, चलो तो हमने बताया आपको डायोशी के बारे में। ये ऑटोगैमी और जिटोनोगैमी दोनों को प्रिवेंट करता है, ये बात बिल्कुल स्टार मार्क कर लेना, नोट कर लेना, दिमाग में बैठा लेना और बिल्कुल चाट जाना, भूलना नहीं इसको, नहीं वरना धोखा खा जाओगे एग्जाम्स में। डायोशी ऑटोगैमी भी प्रिवेंट करेगा, मैंने बता दिया कैसे। यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स हैं भैया और सिर्फ एक ही टाइप के फ्लावर्स हैं, और जिटोनो-, जिटोनोगैमी भी प्रिवेंट करेगा, है ना। पपाया है, डेट पाम है, इनमें क्या होता है कि मेल और फीमेल फ्लावर जो होते हैं वो डिफरेंट प्लांट्स में होते हैं। एक प्लांट पे सिर्फ मेल फ्लावर, दूसरे प्लांट पे सिर्फ फीमेल फ्लावर। अब क्या होगा, that is each plant is either male और फीमेल। इसी कंडीशन को बोलते हैं डायोशी। क्या बोलते हैं? डायोशी बोलते हैं। याद कर लेना भैया। और अगर समझने में कोई दिक्कत होती है तो पूछ लेना, इससे ज़्यादा हम क्या कह सकते हैं आप लोगों से, है ना। ज़्यादा कुछ कह भी नहीं सकते, अड़का दोगे तुम लोग, है ना। हाँ, बहुत खतरनाक हो तुम लोग, बहुत खतरनाक बच्चे हैं हमारे पास में। एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन किसकी बात कर रहे हैं बताओ? एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन की बात करते हैं बच्चों। अगर हम आपसे कहें कि पॉलिनेशन जो है वो स्वतः नहीं होता है, ऑटोमेटिक नहीं होता, कभी-कभी उसके लिए क्या होता है बताओ, एजेंट्स की जरूरत पड़ती है। जैसे ऑटोगैमी है तो खुद से तो हो सकता है, लेकिन जिटोनोगैमी के लिए और पर्टिकुलरली जीनोगैमी के लिए कुछ एजेंट्स की जरूरत पड़ती है। इन एजेंट्स को हम क्या बोलते हैं बताओ भैया? इन एजेंट्स को बोलते हैं एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन या पॉलिनेटिंग एजेंट्स। बहुत आराम से चल रहे हैं, इतने आराम से चल रहे हैं कि अगर कानपुर से निकलेंगे तो पाँच छः हफ्ते बाद लखनऊ पहुंच पाएंगे। अगर फिर भी समझ में ना आए तो बेकार है। तुम्हारा ध्यान तो होगा पूड़ी पराठा खाने में, अगल बगल क्या बन रहा है, छज्जे पे कौन खड़ा, सड़क से कौन जा रहा, वहां तुम्हारा ध्यान होगा। अरे हम तुमसे कह रहे हैं अपना ध्यान यहाँ पे रखो भैया, यहाँ मोबाइल पे देखते रहो बिल्कुल लगातार। टीचर खुद कह रहा है मोबाइल चलाओ, मोबाइल चलाओ, लैपटॉप पे देखो, हमको देखो, इसको देखो और जीवन में आगे बढ़ो। पड़ोसी को देखने से कोई फायदा नहीं होगा। ठीक है भैया, तो एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन की बात करते हैं। एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन कमेंट भी करते रहा करो, कभी-कभी हमारा भी इंटरटेनमेंट होता रहता कि हाँ कोई टपक गया आके बीच में, फिर कोई गुड आफ्टरनून सर कर देता आके, फिर कोई गुड इवनिंग सर कर देता आके, तो आते रहा करो बीच बीच में, बारिश की बौछार तरह के टप-, टपकते रहा करो, तो थोड़ा हमको भी खुशी होती है कि हाँ ये बच्चा है अभी जुड़ा हुआ है हमारे साथ में। एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन की बात कर रहे थे भैया हम। ये वो एजेंट्स होते हैं जो पॉलिनेशन कराने में क्या करते हैं, मदद करते हैं। बहुत आसान सी बात है भैया। The agents responsible for pollination in angiosperms have been grouped into two main categories. दो मेन कैटेगरीज में डिवाइड किए गए हैं। तो सर ये दो मेन कैटेगरीज कौन-कौन सी होती हैं? अरे भैया एजेंट्स या तो लिविंग हो सकते हैं या तो वो नॉन लिविंग हो सकते हैं। एजेंट्स अगर लिविंग हैं तो उन्हें हम बोल देंगे बायोटिक एजेंट्स। क्या बोल देंगे बताइए? बायोटिक एजेंट्स बोल देंगे। ये बात पहली बात तो ध्यान रखिए। लेकिन अगर आपके एजेंट्स नॉन लिविंग हैं तो उन्हें बोल देंगे हम लोग एबायोटिक एजेंट्स। क्या बोल देंगे?
एबायोटिक एजेंट्स, ठीक है ना। ये बात थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना है, ठीक है ना। तो एबायोटिक एजेंट्स कैसे हो जाएंगे बताइए? नॉन लिविंग। कैसे हो जाएंगे? नॉन लिविंग एजेंट्स हो जाएंगे भैया। बात तो समझ में आ गई होगी। और ये बायोटिक, बायो मतलब ही होता है लाइफ, बायो का मतलब ही होता है लाइफ, है ना। तो ये क्या हो जाएगा बताइए भैया? बायोटिक एजेंट्स, यानी कि किसकी बात हो रही है यहाँ पे? लिविंग एजेंट्स की बात हो रही है। आप कहेंगे सर ये लिविंग एजेंट्स क्या होते हैं? आप लोग वाकई में बच्चे ही हो, बिल्कुल मालूम ही नहीं है लिविंग एजेंट्स क्या होते हैं। अब सर जी हाथ पकड़ के सबको समझाएंगे यहाँ पे। आइए समझाते हैं भैया, करना ही पड़ेगा, इतना प्यार है आप लोगों से। बायोटिक एजेंट्स और abiotic agents. Biotic agents living agents होते हैं। लिविंग मतलब अरे बर्ड हो सकता है, कोई एनिमल हो सकता है। Abiotic agent non living agent होते हैं। तो सर कुर्सी मेज नॉन लिविंग, अरे भैया कुर्सी मेज नहीं, विंड है, वाटर है, ये सब चीजें होती हैं एबायोटिक में। थोड़ा सा दिमाग चलाया करो। एबायोटिक बोल रहे हैं, नॉन लिविंग बोल रहे हैं, सब सर जो कुर्सी मेज पॉलिनेशन कराएगा क्या? थोड़ा सा दिमाग तो रखो भैया। एबायोटिक मतलब हो गया यहाँ पे wind and water, wind and water. आगे देखो, आगे बढ़ते हैं, चार्ट आ गया आपके सामने पूरा, समझते हैं चार्ट से हम लोग। आइए, एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन। बच्चों दो तरह के एजेंट्स होते हैं, बायोटिक और एबायोटिक एजेंट्स। एबायोटिक एजेंट की अगर बात की जाए तो नॉन लिविंग एजेंट्स आते हैं, जैसे कि विंड, क्या आता है? विंड, और दूसरा क्या आता है? वाटर, ठीक है ना। बायोटिक एजेंट्स में क्या आते हैं? एनिमल्स, ठीक बात, बिल्कुल ठीक बात। अब एक बात जो तुमको ध्यान देनी है यहाँ पे, जो अच्छी तरह से, वो हम तुम्हें बताते हैं, देखो ध्यान से, जो बहुत तुमसे पूछी जाएगी और जिसमें तुमको बड़ा डर लगेगा, जो तुमसे क्वेश्चन पूछेंगे तुम्हें वो बताने जा रहे हैं बच्चों। देखो <clears throat> समझो भैया बात को, गला बैठ गया था, धीरे धीरे खड़ा कर रहे हैं उसको, है ना। देखो तो विंड अगर पॉलिनेटिंग एजेंट का काम करेगी तो इस टाइप के पॉलिनेशन को बोल देंगे एनिमोफिली। क्या बोल देंगे बताइए? एनिमोफिली। ऐसा पॉलिनेशन जिसमें विंड पॉलिनेटिंग एजेंट है इसे बोलेंगे एनिमोफिली। ऐसा पॉलिनेशन जिसमें वाटर पॉलिनेटिंग एजेंट है उसे बोल देंगे हाइड्रोफिली। क्या बोल देंगे? हाइड्रोफिली। और एक ऐसा पॉलिनेशन जिसमें एनिमल्स आपके इन्वॉल्व होंगे उसे बोल देंगे जूफिली। जू, चिड़ियाघर जाते हैं जानवर देखने, zoo animal, okay. Water hydro कम मिल रहा है ना, मैच करा पा रहे हो? अरे बाप रे, बहुत सारे बच्चे आ गए, फटाफट फटाफट कमेंट आ रहे हैं। चलो भैया अच्छी बात है, तुम लोग आते रहते हो बीच में। तो अपूर्व जी कह रहे हैं जी सर ओके, आपको बात समझ में आ रही है। एंड ड्रीम्स ऑफ स्टूडेंट हैं, ठीक है।
जीव प्रधि, पता नहीं क्या क्या टाइप कर दिया, समझ नहीं पा रहे हैं, थोड़ा सा और स्पष्ट करिए आप हमको। Dreams of student and Bipasha Vishwakarma बोल रहे हैं बायोटिक एंड एबायोटिक एजेंट, बिल्कुल सही बताया बिपाशा बेटा आपने, ओके। और वाटर बिल्कुल सही आपने आंसर दिया, वेरी गुड। चलिए सो अब हम आगे बढ़ते हैं और समझते हैं आगे की बात को। तो भैया विंड पॉलिनेशन, पॉलिनेशन में हेल्प करेगी अगर, यानी विंड अगर पॉलिनेटिंग एजेंट है तो हम उसे क्या बोल देंगे, एनिमोफिली बोल देंगे। वाटर अगर पॉलिनेटिंग एजेंट है तो हम उसे क्या बोल देंगे, हाइड्रोफिली बोल देंगे। और अगर एनिमल पॉलिनेटिंग एजेंट है तो हम उसे बोल देंगे जूफिली। कितने बार बोलना पड़ेगा, याद हो गया होगा, नहीं याद हो गया तो भैया याद कर लो। आप आगे देखो, अब एनिमल के थ्रू अलग अलग टाइप लिखे हैं। अगर एनिमल में मैमल भी पॉलिनेशन करा सकते हैं, जैसे कि लीमर है, आर्बोरियल रोडेंट्स लाइक स्क्वेरल वगैरह होती है, तो ये मैमल्स भी पॉलिनेशन करा देते हैं कभी कभी। बर्ड्स में हमिंग बर्ड है, सन बर्ड है, ये पॉलिनेटिंग एजेंट का काम करते हैं। कुछ इंसेक्ट्स होते हैं लाइक जानते ही हो, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चों, जैसे कि बी है, मॉथ है, वेस्प है, बटरफ्लाई है, आंट्स है, ये इंसेक्ट्स तो बड़े ही अच्छे पॉलिनेटिंग एजेंट्स होते हैं। और फिर लिखा हुआ रेप्टाइल्स जैसे लिजार्ड है, गार्डन लिजार्ड है, ये भी कभी-कभी जो होते हैं पॉलिनेटिंग एजेंट का काम करते हैं, ठीक है ना। ये थोड़ा सा ध्यान रखना आप लोगों को। आगे देखो भाई, to compensate for the chance of contact of pollen grains with stigma and associated loss of pollen grains, the plant have adopt various ways, some of them are given here. बच्चों यानी कि आपका पॉलन ग्रेन स्टिग्मा के कांटेक्ट में आ जाए और जो पॉलन ग्रेन का लॉस हो रहा है उसको प्रिवेंट करने के लिए या चांसेस ऑफ फर्टिलाइजेशन को बढ़ाने के लिए बहुत सारे अलग-अलग अडाप्टेशंस प्लांट्स में पाए जाते हैं। कुछ में से कुछ यहाँ पे दिए हुए हैं, है ना, कुछ दिए हुए हैं यहाँ पे, some of them are given here. पहला है adaptations for wind pollination. Adaptations for wind pollination. Wind pollination के लिए क्या-क्या अडाप्टेशंस हैं बच्चों? विंड पॉलिनेशन यानी कि एक ऐसा पॉलिनेशन जहां पे हवा काम करेगी एज अ पॉलिनेटिंग एजेंट, पहली बात है ना। तो देखो भैया फटाफट से कमेंट आ रहे हैं, बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं, लगातार जुड़े रहिए हमसे, सीखते रहिए फटाफट से, और टाइम होता जा रहा है, बहुत सारी चीज़ों को आज हमें डिस्कस भी करना है, समझते रहिए। अडाप्टेशंस फॉर विंड पॉलिनेशन की बात कर रहे थे, तो भैया विंड पॉलिनेशन की अगर बात की जाए तो बहुत सारे अडाप्टेशंस पाए जाते हैं। जैसे कि अगर किसी प्लांट में विंड एक्ट करेगी एज अ पॉलिनेटिंग एजेंट, यानी अगर एनिमोफिली हो रही है तो उस कंडीशन में कुछ खास चीज़ें उस प्लांट में होनी चाहिए, उसकी पॉलन ग्रेन्स में होनी चाहिए, उसकी स्टिग्मा में होनी चाहिए। कुछ अडाप्टेशंस होती हैं, ये जानते हैं कौन कौन सी होती हैं। जैसे हवा चली, हवा चली, हवा चली और हवा में तो वही उड़ेगा जो हल्का होगा। तो पॉलन ग्रेन्स आपके कैसे होने चाहिए बताइए? लाइट वेट होने चाहिए। कैसे होने चाहिए? लाइट वेट होने चाहिए, है ना। नॉन स्टिकी होने चाहिए, लाइट वेट होने चाहिए। स्टिग्मा फीदरी होनी चाहिए ताकि फीदर्स निकले हो, थोड़ी वाइडर हो, हवा में उड़ रहे पॉलन ग्रेन्स को कैप्चर कर सके। आइए एक एक करके सारी बातें डिस्कस करते हैं। So wind pollination is also termed as anemophily, जो कि हम आपको बता चुके थे, and is the most common amongst abiotic pollination. Abiotic pollination की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा यही कॉमन होती है, क्योंकि हर जगह पानी के प्लांट्स नहीं होते। And the adaptations of wind pollinated flowers are given as follows. पहली बात, फ्लावर कैसे होते हैं? स्मॉल होते हैं। कैसे होते हैं? स्मॉल होते हैं, कलरलेस होते हैं एंड इनकॉन्स्पिकुअस होते हैं, नेक्टारलेस होते हैं। क्योंकि सर ये बात समझ में नहीं आ रही है, क्यों ऐसी बातें यहाँ पे लिखी हुई हैं, क्या हमको इनको याद करना पड़ेगा क्या? हम आपको समझा देते हैं, ऐसा समझा देते हैं कि आपका कॉमन सेंस खुद ही जवाब देगा कि क्या होना चाहिए, है ना। अब ये बताइए, प्लांट बहुत समझदार होता है, वो चाहता है कि भैया पॉलिनेशन हो जाए। अगर प्लांट ये चाहता है कि पॉलिनेशन हो जाए तो वो किसी न किसी पॉलिनेटिंग एजेंट को यूज़ करेगा, जैसे कि चाहे वो वाटर हो, चाहे वो विंड हो, चाहे वो कोई एनिमल हो। यहाँ पे किसकी बात हो रही है? पॉलिनेटिंग एजेंट यहाँ पे हो जाएगा हमारा विंड। अब विंड क्या है? क्योंकि लिविंग है क्या? अरे नॉन लिविंग एजेंट है। तो अगर कॉमन सी बात है कि अगर प्लांट को किसी लिविंग एजेंट को अट्रैक्ट करना है कि आओ भैया पॉलिनेशन कराओ, तो उसके लिए कुछ व्यवस्था की जाए, अपने फ्लावर्स को ब्राइट कलर किया जाए ताकि हमको देख लो दूर से। जैसे इंसेक्ट मान लो, अगर इंसेक्ट पॉलिन, पॉलिनेशन कराने के लिए तो वैसे आता नहीं है, वो तो अपने काम के लिए आता है, नेक्टार लेने आता है, इसीलिए प्लांट नेक्टार प्रोड्यूस करते हैं। नेक्टार प्रोड्यूस करते हैं, इंसेक्ट आ जाए, आके वो पॉलिनेशन करा दे। लेकिन प्लांट जानता है ये विंड है, हवा चलती रहती है, है ना, नॉन लिविंग होता है, इसके लिए वो कोई खास मेहनत नहीं करता है। वो सोचता है फ्लावर को बड़ा क्यों करें, क्यों रिसोर्सेज को वेस्ट करें, छोटे फ्लावर्स रहते हैं। कलर क्यों करें, हवा को कलर दिखता तो है नहीं, हवा तो नॉन लिविंग है, तो वो वाइट रहते हैं। कैसे रहते हैं? वाइट या कलरलेस रहते हैं, और साथ में छोटे रहते हैं। कैसे रहते हैं? छोटे रहते हैं, है ना। तो फ्लावर्स छोटे रहेंगे, वो जानते हैं हवा को कुछ नहीं दिखता है, कलरलेस रहेंगे, कहाँ किसी को अट्रैक्ट करना है, है ना। हम लोग चटकीले भड़कीले कपड़े तब पहनते हैं जब किसी को अट्रैक्ट करना होता है। फ्लावर्स को किसी पॉलिनेटिंग एजेंट को अट्रैक्ट तो करना नहीं है, है ना। कोई इंसेक्ट वगैरह तो कोई है नहीं, बर्ड वगैरह तो है नहीं कि दूर से देख के हमको आ जाओ, बड़ा सा फ्लावर दिख रहा है, है ना। ये चीज़ होती है। हम लोग किसी फ्लावर की तरफ अट्रैक्ट क्यों होते हैं? उसके ब्यूटीफुल कलर, स्मेल और उसकी शेप्स की, जो पेटल्स की शेप है उसकी वजह से। तो जैसे रोज़ है, उसकी स्मेल अच्छी होती है तो हम लोग अट्रैक्ट हो जाते हैं। बट वाइट कलर का फ्लावर ये जानता है कि भैया विंड से कराना है तो उसको कोई कलर वलर की जरूरत नहीं है, है ना। फिर इनकॉन्स्पिकुअस होते हैं, बहुत छोटे छोटे होते हैं, बहुत मतलब बहुत ज़्यादा विजिबिलिटी इनमें नहीं होती। और नेक्टारलेस, भाई हवा है, मक्खी तो है नहीं या कोई हनी भी तो है नहीं, उसको नेक्टार देना है, तो ये नेक्टारलेस होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? Wind pollinated flowers often have a single ovule. ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है।
सिंगल ओव्यूल कैसे प्लांट में होगा, या अगर किसी प्लांट के या किसी फ्लावर में सिंगल ओव्यूल है तो उसमें कौन सा पॉलिनेटिंग एजेंट काम करेगा, तो क्या बताओगे? विंड पॉलिनेशन होगा उसमें, है ना। In each ovary and numerous flowers packed into the inflorescence like in tassel of the corn cob, stigma and style उसमें प्रेजेंट होते हैं, है ना। तो जो आपके सिंगल ओव्यूल्स वाले जो आपके जनरली जो फ्लावर्स होते हैं उसमें विंड पॉलिनेशन पाया जाता है। हर ओवरी में सिंगल ओव्यूल ही पाया जाएगा, हर ओवरी में सिंगल ओव्यूल ही पाया जाएगा और बहुत सारे फ्लावर्स पैक्ड होंगे बंच में, इन्फ्लोरेसेंस में होंगे, जैसे कि टेसल्स ऑफ कॉर्न कॉब, है ना। तो इसमें विंड पॉलिनेशन होता है। कॉर्न कॉब में फ्लावर्स तो बहुत सारे होंगे इन्फ्लोरेसेंस में, बंच फॉर्म में होंगे, लेकिन हर ओव्यूल के अंदर एक ही, है ना, आई मीन यहाँ पे एक सिंगल ओव्यूल होगा एक ओवरी के अंदर, ठीक है, ये बात याद कर लेना। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? The anthers are well exposed for the easy dispersal of pollen grain. Common सी बात है, हवा चली हवा चली हवा चली और एंथर छुपे बैठे रहेंगे तो पॉलन ग्रेन कहाँ से निकलेंगे, क्योंकि एंथर के अंदर ही तो पॉलन ग्रेन होते हैं, ठीक है ना। ओके, ठीक, सही बताया। Dreams of student sir flower colourful होते हैं, बिल्कुल सही बताया, फ्लावर कलरफुल होते हैं इंसेक्ट्स के लिए ताकि उनको अट्रैक्ट कर सके। So like in tassels of the corn cob, so the anthers are well exposed for the easy dispersal of the pollen grain. Proper exposure होता है ताकि हवा चले और जैसे ही हवा चले तो इस एंथर के अंदर जो पॉलन ग्रेन्स थे वो हवा के साथ साथ बह चले, ठीक है ना, और पॉलिनेशन कराने में हेल्प कर सके। Next point, pollen grains are small, light, dry, dusty, non sticky and sometimes winged. Winged means कुछ विंग्स जैसे स्ट्रक्चर होंगे, चिड़िया वाले पंख नहीं होंगे, कुछ अलग से स्ट्रक्चर्स होंगे फेदर्स टाइप के, जो उनको उड़ने में हेल्प करेंगे, फ्लोट करने में हेल्प करेंगे। और ये पॉलन ग्रेन्स जो होंगे, एनिमोफिलस फ्लावर की बात हो रही है, ऐसे फ्लावर या ऐसे प्लांट जिनमें विंड पॉलिनेशन होता है, उनके जो पॉलन ग्रेन्स होंगे वो स्मॉल होंगे, छोटे होंगे तभी हवा में उड़ पाएगा, लाइट होंगे, हल्के वेट के होंगे, ड्राई होंगे, सूखे सूखे होंगे, है ना, और नॉन स्टिकी होंगे और डस्टी भी होंगे, है ना, और कभी-कभी विंग्ड भी होते हैं। कैसे होते हैं? विंग्ड, है ना, विंग्स पाए जाते हैं कभी-कभी। नेक्स्ट पॉइंट देखिए भैया आगे, the stigmas are large, hairy and feathery और branched to catch the airborne pollen grains. यानी जो स्टिग्मा होती है वो लार्ज होती है, हेरी होती है, स्टिग्मा एक्सपोज्ड होती है थोड़ी हवा में, एंथर्स भी एक्सपोज्ड होते हैं, है ना, ताकि अगर इस तरह से स्टिग्मा फैली हुई है हर जगह से, ऐसी रहेगी तो कम पॉलन ग्रेन कैप्चर कर पाएगी, ऐसी रहेगी तो ज़्यादा पॉलन कैप्चर कर पाएगी, ठीक है ना। मीन्स जो स्टिग्मा होती है वो लार्ज होती है, हेरी होती है, फेदरी या ब्रांच भी हो सकती है, यानी कि इस तरह की ये ब्रांच स्टिग्मा भी हो सकती है, ऐसी इस तरह से, ठीक है ना, ताकि आने वाले पॉलन ग्रेन्स को कैप्चर कर सके। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, कुछ कॉमन एग्जाम्पल्स की बात की गई है जिनमें विंड पॉलिनेशन पाया जाता है। ये हैं आपकी grasses, sugar cane, maize, bamboo and coconut. Maize भी होता है, ठीक है ना, तो ये बात याद कर लेना भैया। ये देखो pollen caught on the feathery stigma, ये फीदरी स्टिग्मा यहाँ देखो प्रेजेंट है ये, है ना, और ये आपके पॉलन जो हैं विंड के थ्रू ट्रांसफर हो रहे हैं, हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, हो रहे हैं। तो ये जो पॉलन थे वो विंड के थ्रू ट्रांसफर हो रहे हैं, और ये फेदरी स्टिग्मा ऐसी मान लो या ऐसी मान लो, ये पॉलन को क्या कर लेगी, कैप्चर कर लेगी। ठीक बात है ना, बिल्कुल बिल्कुल ठीक बात है। चलो भाई आगे देखते हैं। अब बात करते हैं अडाप्टेशंस फॉर वाटर पॉलिनेशन के लिए। वाटर पॉलिनेशन के लिए क्या क्या अडाप्टेशंस होती हैं हम उसके बारे में भी डिस्कस करते हैं, ठीक है ना। एक सेकेंड बेटा रुकिएगा जरा, ओके हाँ, तो देखिए एक करके हम डिस्कस करते हैं। ये हम डिस्कस कर रहे थे और अब हम आगे डिस्कस करेंगे वाटर पॉलिनेशन के लिए। वाटर पॉलिनेशन बात को समझने की कोशिश करिएगा बच्चों। यहाँ पे वाटर की बात हो रही है, यहाँ पे वाटर है पॉलिनेटिंग एजेंट, ये खास बात है। क्या वाटर लिविंग होता है क्या? अरे वाटर तो नॉन लिविंग होता है, फिर वही चीजें आ गई है ना। वाटर नॉन लिविंग है तो प्लांट कोई खास काम नहीं करेगा, उसमें ज़्यादा मतलब जो है टीम जाम नहीं होगा कि उसमें बहुत ज़्यादा, अ, कलर्ड हो, ब्राइटली कलर्ड हो, बहुत ज़्यादा उसमें फ्रेगरेंस हो, है ना, ये सारी चीज़ें नहीं होंगी उसमें, क्योंकि ये भी एक एबायोटिक एजेंट है। प्लांट समझदार होता है, हम लोग से भी सब ज़्यादा समझदार होता है, है ना। So water pollination is also termed as hydrophily. पहले बात तो यही क्वेश्चन आता है। सो पहला क्वेश्चन तो यही बनता है कि वाटर पॉलिनेशन को बोलते क्या है, तो आप क्या बताएँगे? हाइड्रोफिली। ये स्टार है, स्टार मीन्स इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। चलो भाई, तो हाइड्रोफिली हो गया, है ना। तो वाटर पॉलिनेशन हमारा हो गया हाइड्रोफिली। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? It is very common in lower plants group such as algae, bryophytes and pteridophytes. बहुत ही ज़्यादा ये कॉमन होता है, ठीक है ना, लोअर प्लांट के ग्रुप्स में, जैसे कि एल्गी है, ब्रायोफाइट्स है और टेरिडोफाइट्स है। बच्चों वाटर एक ऐसा मीडियम, क्योंकि एक्चुअली में water most of the cases में ये मीडियम की तरह काम करता है, चाहे वो गैमीट का ट्रांसफ़र हो, चाहे वो पॉलिनेशन हो। तो बहुत ही कॉमन होता है ये लोअर प्लांट्स में। ये लोअर प्लांट्स क्या होते हैं? जैसे थैलोफाइट्स यानी कि एल्गी, फिर ब्रायोफाइट्स एंड then pteridophytes.
इन तीनों ही प्लांट को अगर इनकी डिस्ट्रीब्यूशन की बात की जाए तो ये मॉइस्ट प्लेसेस में होते हैं, ऐसी जगह पे होते हैं जहाँ पे मॉइस्चर पाया जाता है। तो एल्गी है, ब्रायोफाइट्स हैं, टेरिडोफाइट्स हैं, ये मॉइस्चर वाली जगह पे होते हैं। तो वाटर बहुत ज़रूरी होता है कि गैमेट ट्रांसफर के लिए। फ्लावर्स आर स्मॉल, फ्लावर जानते हैं कि भैया वाटर एबायोटिक एजेंट है, तो फ्लावर्स आपके स्मॉल रहेंगे, छोटे रहेंगे, बहुत बड़े नहीं रहेंगे। कलरलेस होते हैं, कलर नहीं पाया जाता है, इनकॉन्स्पिकुअस होते हैं, ऑडोरलेस होते हैं एंड नेक्टारलेस होते हैं, ऑडोरलेस एंड नेक्टारलेस होते हैं। The stigmas are long and sticky, जो स्टिग्मा होती है वो लॉन्ग होती है और कैसी होती है, स्टिकी होती है। एग्जाम्पल क्या है, वेलिसिनेरिया। एग्जाम्पल क्या है, Vallisneria, Hydrilla and Zostera, sea grasses. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इनकी स्टिग्मा लॉन्ग होगी और स्टिकी, ताकि पॉलन ग्रेन्स वहां पे अटैच हो सकें, स्टिक कर सकें। वेलिसनेरिया की बात कर रहे हैं, एक्वेटिक प्लांट होता है बच्चों। हाइड्रिला की बात कर रहे हैं, ये भी एक्वेटिक प्लांट होता है बच्चों। और जोस्टेरा की बात कर रहे हैं। आप यहाँ पे ध्यान देंगे तो सभी एग्जाम्पल्स जो हैं वो अंडरलाइंड हैं, क्योंकि एग्जाम्पल्स ही इंपॉर्टेंट होते हैं। एग्जाम्पल का रोल बहुत ज़्यादा होता है। आप कोई भी थ्योरेटिकल चीज़ पढ़िए और विदाउट एग्जाम्पल वो इनकम्प्लीट मानी जाएगी, है ना। तो एग्जाम्पल देना बहुत ज़रूरी है, समझते रहिएगा, ठीक है ना। आइए अब समझते हैं नेक्स्ट पॉइंट कि भैया अगर पॉलन ग्रेन वाटर में है या वाटर के अंदर है या वाटर में रिलीज हो रहे हैं तो वो तो वेट हो सकते हैं, गीले हो सकते हैं और हैवी हो जाएंगे। हैवी होने की वजह से वो वाटर में फ्लोट नहीं कर पाएंगे, नीचे जाके बैठ जाएंगे। और नीचे जाके बैठ जाएंगे तो पॉलिनेशन कौन कराएगा भैया। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि वो वाटर में फ्लोट करते रहें, और फ्लोट करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि वो हैवी ना हो। हैवी होंगे तो नीचे बैठ जाएंगे ना, और हैवी ना हो मतलब कि वो वाटर में वेट ना हो। उससे बचाने के लिए जो एक्वेटिक प्लांट्स होते हैं, वाटर पॉलिनेटेड प्लांट्स होते हैं, हाइड्रोफिलस प्लांट्स होते हैं, इनमें इनके पॉलन के आसपास म्यूसिलेज की कोटिंग पाई जाती है। म्यूसिलेज वाटर इम्परवियस होता है, यानी वाटर को, अ, अंदर जाने से रोकता है पॉलन ग्रेन के ऊपर या उसको बचाता है, ठीक है ना। समझो इंपॉर्टेंट है, यानी कि most of the water pollinated species pollen grains are protected from getting wet by mucilaginous covering. यानी कि वेट होने से कौन बचाएगा बताइए, म्यूसिलेजिनस कवरिंग जो प्रेजेंट होती है अराउंड पॉलन ग्रेन, ठीक है ना भैया। बताओ ये पॉइंट क्लियर हो गया? सभी बच्चे कमेंट करके बताओ जल्दी से, लग रहा है तुम लोग सो जाते हो। बीच बीच में सर जी को बस चकमा दे दिया और चले गए। सर जी आ गए तो sir ji good afternoon, good afternoon, good afternoon, खूब सारे गुड आफ्टरनून आ जाएंगे। उसके बाद मालूम है सर जी तो अपना लगे रहेंगे, सर जी पढ़ाते रहेंगे, उसके बाद तो गायब हो जाओगे आप लोग। हमें मालूम है, सब कलाकारी मालूम है। ये कलाकारी हम भी अपने समय बहुत किया करते थे, जब ऑफलाइन क्लासेस चलती थी, जब सर जी पढ़ाते रहते थे तो हम इधर उधर देखा करते थे, है ना। बाद में फिर हमको दिक्कत होती थी तो घर में खूब मेहनत करनी पड़ती थी, सेल्फ स्टडी करनी पड़ती थी, तब भी कुछ ज़्यादा समझ में नहीं आता था, है ना। तो कहने का यही मतलब है मेरा कि भैया अगर कंसंट्रेशन है तो, तो ठीक है, लेकिन कंसंट्रेशन से पहले तुम्हारा होना भी जरूरी है क्लास में। मान लो फोन रख के भाग गए, तुम ही नहीं हो तो कंसंट्रेशन का गुइयाँ छीलेगा आके, समझ में आई बात ना। हाँ, यही कहने का मतलब है। तो कंसंट्रेशन क्या गुइयाँ के खेत में, डायलॉग कानपुर वाला बहुत फेमस है ये, है ना। तो चलो भाई हंसी मजाक होता रहेगा बीच बीच में, थोड़ा बहुत कंसंट्रेशन भी बना रखो ताकि हम आगे बात को दोहरा सकें और आगे बढ़ सकें। चलो भाई, तो हम यहाँ पे बात कर रहे थे in most of the water pollinated species जो पॉलन ग्रेन्स होंगे इनको वेट होने से बचाने के लिए इनके आसपास म्यूसिलेज की कवरिंग पाई जाएगी। And not all aquatic plants use water for pollination, ये बात भी बहुत इंपॉर्टेंट। ज़रूरी नहीं है कि पानी में पाए जाने वाले सारे के सारे प्लांट्स में हाइड्रोफिलस, हाइड्रोफिली वाटर पॉलिनेशन हो। बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है बच्चों, जैसे कि लोटस पानी में पाया जाता है बट उसमें हाइड्रोफिली नहीं होती। ट्रापा सिंघाड़ा पानी में पाया जाता है बट उसमें हाइड्रोफिली नहीं होती। इन सभी में होता है इंसेक्ट पॉलिनेशन या एयर पॉलिनेशन। एयर चलती है उसके थ्रू या मोस्टली इनमें इंसेक्ट पॉलिनेशन होता है, इंसेक्ट्स आते हैं वो कराते हैं पॉलिनेशन, क्योंकि इनके फ्लावर्स पानी के ऊपर होते हैं, है ना। आइए समझते हैं। So not all aquatic plant use water for pollination. In a majority of aquatic plants the flowers emerge. Majority of the aquatic plant में जो फ्लावर होगा वो इमर्ज करेगा। क्या करेगा? इमर्ज करेगा above the level of water, water के लेवल के ऊपर, and are pollinated by insects और विंड। और ये पॉलिनेटेड हो जाएगा बाय इंसेक्ट्स या विंड के through, as in land plants, जैसे कि लैंड प्लांट्स में होता है। एग्जाम्पल हो जाएगा water hyacinth and water lily. Water hyacinth और वाटर लिली की बात हो रही है। बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि सारे के सारे एक्वेटिक प्लांट क्या करते हैं बताओ? वाटर को यूज करते हैं किसके लिए? पॉलिनेशन के लिए। Majority of the aquatic plants की अगर बात की जाए, the flowers emerge above the level of the water and are pollinated by insects और विंड। एंड जो लैंड प्लांट्स होंगे, जैसा कि लैंड प्लांट्स में होता है, अभी मैं आपको डायग्राम भी दिखाऊंगा या आप ऐसे इमेजिन भी कर लेंगे कि यहाँ पे इस तरह से ये फ्लावर ऊपर इमर्ज कर जाएगा इस तरह से, और ये रूट्स वगैरह नीचे हैं, कुछ लीव्स भी नीचे हो सकती हैं, और उड़ता हुआ एक इंसेक्ट आएगा बेचारा, है ना, ये इंसेक्ट आ रहा है और यहाँ पे ये पॉलिनेशन करा देगा। ये बात समझ में आना चाहिए, यानी कि यहाँ पे वाटर हाइसिंथ और वाटर लिली और लोटस जैसे प्लांट्स हैं जहाँ पे इंसेक्ट या विंड पॉलिनेशन कराता है, ना कि पानी। ठीक है भैया, ये तो एक अलग सी बात हो गई, इंपॉर्टेंट पॉइंट था, हमने याद कर लिया कि हाँ सर जी सारे एक्वेटिक प्लांट्स में वाटर पॉलिनेशन हाइड्रोफिली नहीं होता, वो तो आप याद कर लोगे, लेकिन किसमें होता है ये भी देख लेते हैं भैया। वेलिसनेरिया आपके सिलेबस में दिया हुआ बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है ना। चलो ओके, सो हम बात कर रहे थे वेलिसनेरिया की। इन वेलिसनेरिया एक एक्वेटिक प्लांट होता है बच्चों ये, इसकी जो खास बात ये होती है कि फीमेल फ्लावर्स है ना, वो रिबन शेप स्टॉक के थ्रू वो ऊपर सरफेस से फ्लोट करते रहते हैं और मेल फ्लावर्स नीचे रहते हैं, वो धीरे धीरे पॉलन ग्रेन को रिलीज करते रहते हैं और जो फ्लोटिंग फीमेल फ्लावर्स होते हैं वहाँ पर तैरते हुए मेल फ्लावर्स पहुँच जाते हैं, I mean male pollen grains पहुँच जाते हैं और उसके बाद वहाँ पे होती है हाइड्रोफिली, क्योंकि यहाँ पे मेल गैमीट यानी पॉलन ग्रेन के मूवमेंट के लिए यहाँ पे कहीं ना कहीं ये वाटर रिस्पॉन्सिबल है, वाटर एक एजेंट की तरह काम कर रहा है, इसलिए इसे बोल देंगे हाइड्रोफिली। आइए पढ़ते हैं। In Vallisneria the female flowers reach the surface of water by the long stalk and male flowers और pollen grains are released on the surface of water. जो कि नीचे थे, मैं आपको फोटो भी दिखाऊंगा। फोटो बहुत इंपॉर्टेंट, फोटो खींचने वाली फोटो नहीं है ये, ये अलग फोटो है, है ना। हम लोग फोटो बहुत के बहुत शौकीन हो गए हैं, जब देखो सेल्फी सेल्फी सेल्फी, है ना। अब पहले तो बहुत मजा आती थी देख के कि बच्चे जो थे वो सेल्फी लेते थे कभी-कभी साथ में, जब क्लासेस लेते थे या कभी बच्चों से इंटरेक्शन हुआ तो वो selfie sir selfie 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 ले ली हमने, चलो भैया सेल्फी ले लो तुम्हारा मन है तुम। उसके बाद वो अजीब सा मुंह बनाते थे ऐसे करके, पता नहीं कैसे बनाते थे, हम तो समझ ही नहीं पाए आते वो मुंह क्यों बनाते हैं ऐसा। होता कुछ अच्छा फोटो वोटो आती होगी, चलो कभी तुम मिलना तुमको बताना क्यों मुंह बनाते थे। फिलहाल अभी हम इसमें आते हैं। तो वेलिसनेरिया की बात कर रहे थे। The female flowers reach the surface of water by the long stalk, है ना। वाटर में अंदर जो अगर ये फीमेल, ये मान लीजिए ये वाटर सरफेस है, यहाँ से अगर कोई प्लांट निकला इस तरह से, तो ये स्टॉक के थ्रू ये फीमेल फ्लावर सरफेस पे रहते थे, मेल फ्लावर नीचे रहते थे, मेल फ्लावर पॉलन ग्रेन रिलीज करते थे और ये आता थे ऊपर, और वाटर करंट के थ्रू, वाटर करंट के थ्रू ये फीमेल फ्लावर तक पहुंच जाते थे। एक्चुअली में ये होता था। So male flowers of pollen grains are released onto the surface of the water and they are then carried passively, passively by water current. जहाँ पे पानी की जलधारा होगी उसी तरफ, मान लो जलधारा इस तरफ है, फीमेल इधर है तो पॉलिनेशन नहीं हो पाएगा, जलधारा वाटर करंट इस तरफ है तो फिर हो भी सकता है, है ना, जो कि इसी डायरेक्शन में फीमेल फ्लावर भी ऊपर है। अच्छा आगे देखो भाई, ये एक्चुअल डायग्राम है, एक्चुअल डायग्राम ये देखने में बहुत अच्छा लग रहा है, है ना, ये भी हमने ही बनाया। चलो अच्छा आगे बढ़ते हैं। तो आप जानते हो ये स्टेमिनेट फ्लावर्स हैं, मेल फ्लावर्स हैं, ऊपर ये हमारी फीमेल फ्लावर्स हैं, ये वाटर लेवल है, वाटर सरफेस है। ये मेल फ्लावर्स धीरे धीरे यहाँ पे रिलीज हो रहे हैं, ये मेल फ्लावर देखो यहाँ पे आ गए, और ये पिस्टिलेट फ्लावर ये देखो रिबन जैसे स्टॉक के थ्रू ये ऊपर सरफेस पे पहुंचा हुआ है, ये पिस्टिलेट फ्लावर है, और मेल फ्लावर यहाँ पहुंच के पॉलिनेशन करा देंगे वाटर करंट के थ्रू, है ना। वाटर करंट अगर इस तरफ है तो, तो यहाँ से निकल के यहाँ पहुंच जाएगा, और अगर इस तरफ है तो यहाँ से निकलेगा और यहाँ चला जाएगा। तो अगला कोई प्लांट यहाँ पे होगा, अगर फीमेल फ्लावर उसका स्टॉक अगर यहाँ से आया होगा तो भी हो जाएगा पॉलिनेशन, है ना, ये कहने का मतलब। चलो बच्चों अब हम जानते हैं adaptations for insect pollination. Insect pollination के लिए क्या-क्या अडाप्टेशंस होती हैं, ये तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। अब हम लोग आ गए जूफिली में, किसमें आ गए? बायोटिक एजेंट्स में आ गए। भैया बायोटिक एजेंट्स की अगर बात की जाए तो बायोटिक एजेंट्स में तो लिविंग एजेंट्स आते हैं। और ख़ास बात बच्चों ये भी होती है कि अगर वाटर पॉलिनेशन, इंसेक्ट पॉलिनेशन कराना है तो इंसेक्ट्स को बुलाना पड़ेगा। आ, आजा, आ, आजा। इंसेक्ट कहता नहीं आऊँगा, बहुत चालाक होता है वो, तो प्लांट भी चालाक होता है। अगर किसी को कुछ खिला देंगे तो वो आ जाएगा, यानी कि कुछ साइट ऑफ अट्रैक्शन होता है प्लांट्स के पास में। ऐसे प्लांट जो चाहते हैं कि उनमें पॉलिनेशन कौन कराए, इंसेक्ट, तो उसको इंसेक्ट को बुलाने के लिए, अट्रैक्ट करने के लिए कुछ चीज़ें खर्चा करनी पड़ेंगी, जैसे कि नेचुरल कलर्स, फ्लावर्स में कलर्स पाए जाते हैं, सेंट या फ्रेगरेंस पाई जाती है, साथ में नेक्टार वो प्रोड्यूस करते हैं। नेक्टार इसीलिए प्रोड्यूस करते हैं क्योंकि एक तरह का वो आपका गिफ्ट हो जाए, है ना, रिवार्ड हो जाए पॉलिनेटिंग एजेंट्स के लिए कि आओ गिफ्ट लो, खाओ और चले जाओ। और चलिए आपको समोसा वमोसा भी खिला देते हैं। तो हमने कहा चलो भैया नेताजी खिला रहे, चलते हैं साथ में। उनने हमको समोसे खिलाए, पैर छुए मेरे और हमको लड्डू भी दिया एक किलो, ले हमने वोट किसी और को दे दिया। समझ में आया ना? बिल्कुल सेम यहाँ पे केस है, समझने समझने का अंतर है। आपको मैंने ऐसा एग्जाम्पल दिया कि आप समझ जाओगे तुरंत एक बार में, यानी कि हम्म, वेरी गुड। तो बिल्कुल सही बताया कि भैया होता क्या है कि यहाँ पे कभी-कभी इंसेक्ट्स पॉलिनेशन कराने की, अ, पॉलिनेशन नहीं कराते हैं और नेक्टर वगैरह खा पी के निकल लेते हैं, उन्हें बोलते हैं पॉलन रॉबर्स। क्या बोलते हैं? Pollen robbers. तो पॉलन को भी खा लेते हैं कभी-कभी, है ना। तो लिखा insect pollination is also termed as entomophily. ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट भैया, इसको तो पढ़ ही लो, नीट वीट में तो बहुत पूछा जाता है ये, है ना। तो इसको तो पढ़ लो बिल्कुल अच्छी तरह से। एंटोमोफिली बोलते हैं, क्या बोलते हैं? एंटोमोफिली बोलते हैं। इंसेक्ट पॉलिनेशन को एंटोमोफिली बोलते हैं। And adaptations of insect pollinated flowers are as follows. ये कुछ दिए हुए अडाप्टेशन यहाँ। पहला, insect pollinated flowers are large and colourful. दूर से देखता हुआ इंसेक्ट आ जाए, इतने बड़े बड़े होते हैं, चमकीले बिल्कुल होते हैं, दूर से दिख जाए कि अरे इतना ब्यूटीफुल फ्लावर्स, हम लोग पहुंच, इंसेक्ट पहुंचे ना पहुंचे, हम लोग पहुंच जाते हैं वहां पे और तुरंत तोड़ लेते हैं उसको। बड़ी गंदी बात है भैया, अच्छी बात नहीं है, है ना। उसको लगे रहने दो, फूल की सुंदरता उसके पेड़ पे अच्छी लगती है। ये नहीं कि देखा सुंदर फूल है तोड़ लिया, जेब में डाल लिया, देखा अगल बगल कोई नहीं लिया है घर, सूख जाएगा बेचारा, है ना। तो इंसेक्ट पॉलिनेटेड फ्लावर्स जो होते हैं ये लार्ज होते हैं पहली बात, और कलरफुल होते हैं, ताकि पॉलिनेटिंग एजेंट्स को दूर से दिखाई दे जाएं, इसलिए लार्ज और कलरफुल, ताकि अट्रैक्शन आ सके।
जैसे कि a green apple between red अलग से दिखाई देता है, बिल्कुल वो ऐसे ही। आ ब्लैक स्पॉट इन वाइट अलग से दिखाई देता है, बिल्कुल वैसे ही, है ना, अट्रैक्शन हो सके। A number of flowers are clustered into inflorescence to make them conspicuous when the flowers are small. अगर किसी वजह से मान लो entomophilous flower, insect pollinating flower जो हैं ये आपके छोटे भी हैं साइज में, तो ये क्लस्टर में होंगे, गुच्छे में होंगे, बंडल में होंगे, ताकि अपने आप को कॉन्स्पिकुअस शो करे, बड़ा शो कर सके। गुच्छे में भी तो होते हैं छोटे छोटे फ्लावर्स, कभी कभी होते हैं ना, होते हैं। Next, flowers have nectar glands and highly fragrant to attract insect. Flowers में क्या होती है बताओ? नेक्टार ग्लैंड्स होती हैं और ये हाईली फ्रेग्रेंट होते हैं ताकि इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट कर सके, खुशबू होती है अच्छी, है ना, ताकि इंसेक्ट्स आ सके। Next point, the surface of pollen grain is sticky. Sticky तो होना चाहिए ताकि इंसेक्ट आए उसके विंग्स पे या उसके लेग्स पे अटैच हो जाओ, चिपक जाओ वहीं पे, और जैसे ही वो इंसेक्ट उड़ता हुआ दूसरे फ्लावर पे जाए, उसकी स्टिग्मा के आसपास घूमे, पॉलन ग्रेन वहां पे अटैच हो जाएगा, दोबारा ट्रांसफर हो जाएगा। That is the surface of pollen grain is sticky due to the exine layer and stigma is sticky due to the mucilaginous layer. Entomophilous flower में जो पॉलन ग्रेन्स होते हैं वो स्टिकी होते हैं क्योंकि उनकी एक्साइन स्टिकी होती है, जबकि स्टिग्मा उन्हीं फ्लावर्स की स्टिकी होती है क्योंकि वहां पे म्यूसिलेज की लेयर होती है। तो स्टिग्मा पॉलन दोनों स्टिकी होंगे ताकि जल्दी से अटैच हो सके। Next point, to sustain animal visits flowers have to provide reward. Plant जानते हैं कि अगर बार-बार उसको बुलाना है इंसेक्ट्स को तो कुछ ना कुछ रिवार्ड देना पड़ेगा, कुछ ना कुछ रिवार्ड देना पड़ेगा, है ना। इसीलिए क्या होता है, nectar and pollen grains are floral rewards. Question पूछा जाएगा नीट में कि फ्लोरल रिवार्ड्स क्या होते हैं, which one of the following given options are act as floral rewards, तो आप क्या बताओगे, पॉलन ग्रेन और नेक्टार। क्लियर हो गया भैया, पॉलन ग्रेन और नेक्टार आपके फ्लोरल रिवार्ड्स होते हैं फॉर द इंसेक्ट पॉलिनेटर्स, क्योंकि पॉलन ग्रेन्स को कंज्यूम भी करते हैं और नेक्टार को भी वो यूज करते हैं। शुगरी सब्सटेंस होता है नेक्टार, मीठा मीठा होता है, इंसेक्ट्स को बहुत पसंद होता है, ठीक है ना। तो अजय सिंह यादव जुड़ चुके हैं, हेलो सर जी, हेलो सर जी, बहुत बहुत हेलो आप सभी लोगों को। फटाफट से आगे देखो भैया, नेक्स्ट पॉइंट, बहुत लेट आते हैं अजय सिंह जी, क्लास का ध्यान रखा करिए टाइम का, है ना, आप जानते हैं मेरे क्लास में थोड़ा समय का बहुत ध्यान रखता हूँ। Next point, in some species the floral rewards are to provide safe place for laying eggs. Example Amorphophallus, जो टॉलेस्ट फ्लावर होता है सिक्स फीट का, मेरी हाइट के बराबर, सिक्स फीट के बराबर होता है अमोर्फोफेलस का फ्लावर। अमोर्फोफेलस का फ्लावर जो होता है वो एग लेइंग के लिए एक रिसाइट यानी कि एक जगह देता है। ये भी एक तरह का अट्रैक्शन, तुम आओ मेरे फ्लावर में, अ, एग ले कर दो और साथ में हम तो, मेरा पॉलिनेशन करा दो, हो गया, एक हाथ से लो एक हाथ से दो। आगे देखो भाई, in plants like yucca, moth and the plant can not complete their life cycle without the each other.
यक्का वाले प्लांट की अगर बात की जाए तो ये अपनी लाइफ साइकिल बिना मॉथ के कंप्लीट नहीं कर सकता, यानी ये डिपेंडेंट है इसके ऊपर। मॉथ एक इंसेक्ट होता है, जानते हो ना? तो मॉथ गूगल करना पता चल जाएगा, मॉथ एक इंसेक्ट होता है जिसके बिना यक्का प्लांट अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट नहीं कर सकता। कैसे? ये जो मॉथ होता है ये अपने एग को डिपॉजिट कर देता है कहाँ पे? लॉक्यूल ऑफ ओवरी में। इसी यक्का प्लांट के ओवरी होता है, ओवरी के अंदर जो चैम्बर होता है उसे लॉक्यूल बोलते हैं, वहां पे ये एग लेकर देता है। और ओवरी आगे चल के क्या बन जाती है? फ्रूट बन जाती है। और उसी फ्रूट के अंदर, क्योंकि लॉक्यूल के अंदर एग थे, तो फ्रूट के अंदर पाए जाते हैं किसके? इसी मॉथ के बच्चे। So in turn gets pollinated by the moth. जब ओवरी में एग लेकर जाता है मॉथ, तो वहीं पे पॉलिनेशन हो जाता है मॉथ की वजह से। पॉलिनेशन हो जाएगा और बदले में मॉथ को एग ले करने की जगह मिल जाएगी। वहीं पे एग ले क्यों करता है? क्योंकि जब वो फल बनेगा, म-, यक्का का जो फ्रूट है उसमें खाने पीने की पूरी व्यवस्था उसके लार्वा को मिलती रहेगी। जो लार्वा होंगे इस मॉथ के वो बाहर आएंगे एग्स के और डेवलप करना स्टार्ट कर जाएंगे सीड वगैरह को, और, और इस तरह से उसके फ्रूट्स और सीड्स को खाएंगे वो। Many insects may consume pollen और the nectar without bringing about pollination. बहुत सारे ऐसे इंसेक्ट्स होते हैं जो पॉलन को कंज्यूम कर लेते हैं, नेक्टार को कंज्यूम कर लेते हैं, लेकिन भैया पॉलिनेशन नहीं कराते। हम बता चुके हैं आपको, नेताजी आए थे, वोट मांगने आए थे, खिला पिला के चले गए, बट अब वोट हमने किसी और को दे दिया, यानी कि पॉलिनेशन नहीं कराते हैं। These floral visitors are referred to as pollen और नेक्टार रॉबर। इन्हें पॉलन या नेक्टार रॉबर बोलते हैं, चोरी करके चले गए। नेताजी कहेंगे सर जी ने वोट नहीं दिया, खाया पिया अलग से, है ना, ये चीजें। आगे देखो कितना ब्यूटीफुल डायग्राम है पॉलिनेशन का, किस तरह से ये पॉलन ग्रेन्स ट्रांसफर हो रहे हैं इस पॉलिनेटिंग एजेंट के थ्रू किसी दूसरे प्लांट की स्टिग्मा। ये पॉलन ग्रेन्स निकले एंथर से क्योंकि ये इंटोमोफिलस फ्लावर है। इंसेक्ट है कि नहीं? हाँ है, इंटोमोफिलस फ्लावर है। इसके फ्ला-, जो पॉलन ग्रेन्स होंगे वो स्टिकी होंगे। देखो इसके लेग में अटैच है, ये देखो साफ साफ दिखाई दे रहा है यहाँ पे, देखो इसकी लेग में ये अटैच है, ये पॉलन लगा हुआ है, चिपक गए। ये यहाँ पे आया, इसने पॉलन का कंज्यूम किया, या नेक्टार लिया, नेक्टार लेके उड़ा यहाँ से इंसेक्ट, इसके लेग में पॉलन ग्रेन अटैच हो गए। जब ये किसी दूसरे, ये फ्लावर वन है और ये फ्लावर टू है, जब फ्लावर टू के पास ये इंसेक्ट पहुंचेगा तो बाई चांस फैक्टर से क्या होगा, ये पॉलन इसकी स्टिग्मा पे ट्रांसफर हो गया तो पॉलिनेशन हो जाएगा। क्लियर है ना? ये बात होती है। इसीलिए तो ये पॉलन ग्रेन स्टिकी होते हैं और इसकी स्टिग्मा भी स्टिकी होगी। इसकी स्टिग्मा म्यूसिलेज की वजह से स्टिकी होगी और ये पॉलन जो है वो एक्साइन की वजह से स्टिकी होंगे। ये इंपॉर्टेंट बात है। इस तरह से आज के सेशन में हमने काफ़ी कुछ सीखा और आज आप हमसे जुड़े रहे, इसलिए बहुत बहुत thank you, है ना भैया। चलो भैया, तो नेक्स्ट क्लास के लिए वेट रहेगा आपका, जुड़े रहिए हमसे Katyayan Academy से सेक्सुअल रिप्रोडक्शन flowering plants के Lecture 4 में इंतज़ार रहेगा आपका। कुछ नई बातें सिखाएंगे आपको और क्यूरियोसिटी रहेगी कि किस तरीके से आपको सिखाई जाए ताकि वो सारी बातें आपके काम आ सकें। Thank you बच्चों।